आपका स्वागत है आपके अपने चैनल ArtisanKD पर। मैं आपका होस्ट एंड दोस्त कुलदीप रावत एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूँ। Jaipur, हम आए हैं Pink City Jaipur और मैं आपको लेकर आया हूँ Hawa Mahal. Hawa Mahal जिसका निर्माण कराया गया था सवाई राजा मानसिंह के द्वारा। चलिए मैं आपको सैर कराता हूँ Hawa Mahal की।
तो दोस्तों, इस सफ़र की शुरुआत हमने की सुबह साढ़े छः बजे दिल्ली से। नेशनल हाईवे 48 दिल्ली Jaipur हाईवे से होते हुए हम पहुंचेंगे Jaipur. टोटल रास्ता है तकरीबन साढ़े तीन से चार घंटे का। आप मेरे सामने देख सकते हैं सुबह का समय है, थोड़ा कोहरा था इसलिए हमने तय किया कि आज हम थोड़ा सा लेट निकलेंगे। इसका हमें फ़ायदा मिला है। हमें दिखाई दे रहा है नीला आसमान, उसमें बादल, चौड़ी सड़कें। दोस्तों मैं बता दूं कि दिल्ली से Jaipur जल्दी ही इलेक्ट्रिक हाईवे पर गाड़ियां भी दौड़ेंगी, जहां पर हम इलेक्ट्रिक वाहनों से दिल्ली से Jaipur का सफ़र तय किए जाएंगे आने वाले समय में। दोस्तों लगभग साढ़े चार घंटे का सफ़र तय करके हम प्रवेश कर चुके हैं Jaipur में। आप मेरे सामने देख सकते हैं ये दाएं हाथ पर जो ये पत्थर दिखाई दे रहे हैं, ये मैंने यहाँ पर Jaipur में आते ही घुसते ही देखे। हमारे आसपास जब हम देखते हैं तो हमें शानदार मूर्तियाँ दिखाई देती हैं। दोस्तों राजा जयसिंह द्वितीय के नाम पर इस शहर का नाम Jaipur पड़ा। सत्रहवीं शताब्दी में जब मुगल अपनी ताकत खोने लगे तो समूचे भारत में अराजकता सर उठाने लगी। ऐसे दौर में राजपूताना की आमेर रियासत एक सबसे बड़ी ताकत के रूप में उभरी। जाहिर है कि महाराजा सवाई जयसिंह को उस समय मीलों दायरों में फैली अपनी रियासत संभालने और सुचारू राजकाज संचालन के लिए आमेर छोटा लगने लगा। इस तरह से इस नई राजधानी के रूप में Jaipur की कल्पना की गई। Jaipur के इतिहास के अनुसार यह देश का पहला पूरी योजना से बनाया गया शहर था और स्थापना के समय राजा जयसिंह ने अपनी राजधानी आमेर में बढ़ती आबादी और पानी की समस्या को ध्यान में रखकर ही इसका विकास किया गया था। राजा को शिल्पशास्त्र के आधार पर यह नगर बसाने की राय एक बंगाली ब्राह्मण विद्याधर भट्टाचार्य ने दी थी। दोस्तों महाराजा सवाई जयसिंह ने Jaipur को नौ आवासीय खंडों में बसाया, जिन्हें चौपड़ कहा जाता है। सबसे बड़ी चौपड़ में राजमहल, रानीवास, जंतर मंतर और गोविंद देव जी का मंदिर आदि आते हैं। शेष चौकड़ियों में नागरिक आवास, हवेलियाँ, कारखाने आदि बनवाए गए। प्रजा को अपना परिवार समझने वाले सवाई जयसिंह ने सुंदर शहर को इस तरह से बनाया कि यहाँ पर नागरिकों को मूलभूत आवश्यकताओं के साथ अन्य किसी प्रकार की कमी ना हो। सुचारू पेयजल व्यवस्था, बाग बगीचे, कारखाने आदि के साथ वर्षा जल का संग्रहण और इसके निकासी का प्रबंध भी यहाँ पर करवाया गया। दोस्तों Jaipur अपनी समृद्ध भवन निर्माण परंपरा, सरस संस्कृति और ऐतिहासिक महत्व के लिए प्रसिद्ध है। यह शहर तीन ओर से अरावली पर्वतमाला से घिरा है। Jaipur शहर की पहचान यहाँ के महलों और पुराने घरों में लगे गुलाबी धौलपुरी पत्थरों के से होती है, जो यहाँ के स्थापत्य की खूबी है। तो आप मेरे आसपास भी देख सकते हैं पिंक धौलपुरी पत्थरों, जिनका मैंने अभी जिक्र किया, से पटा हुआ ये मार्केट। इस मार्केट से होते हुए आगे जाकर हम पहुंचेंगे Hawa Mahal. तो चलिए दोस्तों हम Hawa Mahal पहुंचते हैं और आपको दिखाते हैं।
तो फ्रेंड्स, हम पहुँच चुके हैं Hawa Mahal. आप सामने मेरे बोर्ड देख सकते हैं, यह है Hawa Mahal का बोर्ड। और इसके लेफ़्ट साइड से होते हुए इस गेट से गुजरते हुए हम जाएंगे अंदर और एंट्री करेंगे Hawa Mahal के अंदर की। मैं बता दूं दोस्तों कि Hawa Mahal जो आपको दिखाई देता है अक्सर फ़ोटोज़ में, तो वो हिस्सा है इसके पीछे की तरफ का। अभी हम इस गलियारे से होते हुए जाएंगे और आपको दिखाएंगे Hawa Mahal. जब आप यहाँ आते हैं तो सामने उस गेट से होते हुए जब आप एंट्री करते हैं तो आप ये देखिए मेरे सामने ये है इसका एंट्री गेट, प्रवेश द्वार। और इसके लेफ़्ट साइड में आप वहाँ पर देखिए, मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ। ये है यहाँ का टिकट घर। आप यहाँ से टिकट लेकर अंदर प्रवेश करते हैं दोस्तों। तो चलिए आगे चलें और मैं आपको दिखाऊं इसको। तो दोस्तों अगर आप यहाँ आते हैं तो यहाँ पर आप गाइड भी हायर कर सकते हैं। एक से चार लोग हैं अगर तो उसके लिए चार सौ रुपये, पाँच से पंद्रह लोगों के लिए छः सौ रुपये और सोलह से पैंतीस अगर आप लोग हैं तो आपको एक हज़ार रुपये इसके लिए देने होंगे। और इसके साथ में ही पीछे वो है यहाँ का टिकट काउंटर। अगर आप यहाँ आते हैं तो अगर आप भारतीय नागरिक हैं तो बावन रुपये आपकी टिकट है। विद्यार्थियों को कंसेशन है, बाईस रुपये में एंट्री टिकट है उनकी। विदेशी नागरिक दो सौ दो रुपये और अगर आप विदेशी स्टूडेंट हैं तो आपको एक सौ दो रुपये देने पड़ेंगे। ये यहाँ का टिकट घर है। यहाँ से टिकट लेकर हम जाएंगे अंदर और आपको दिखाएंगे Hawa Mahal.
दोस्तों ये जो गेट है इसे बोलते हैं आनंद पोल।
सामने टिकट काउंटर से टिकट चेक कराकर जब आप अंदर प्रवेश करते हैं तो आप पहुंच जाते हैं इस आंगन में। और इस आंगन में प्रवेश करने पर आपको सबसे पहले दिखाई देगा ये फव्वारा। चूने, लाल और गुलाबी बलुआ पत्थर से निर्मित यह महल Jaipur के व्यापारिक केंद्र के हृदय स्थल में मुख्य मार्ग पर स्थित है। यह सिटी palace का ही हिस्सा है और जनाना कक्ष या महिला कक्ष तक फैला हुआ है। सुबह सुबह सूर्य की सुनहरी रोशनी में इसे दमकते हुए देखना एक अद्भुत एहसास देता है।
दोस्तों अभी जो आपके सामने दिखाई दे रहा है इसे बोला जाता है चंद्र गेट। राजा जब यहाँ आते थे तो इसी गेट पर से उनका स्वागत किया जाता था। इसी गेट से होते हुए वह प्रवेश करते थे Hawa Mahal में। आप सामने से देख सकते हैं कितने सुंदर दिखाई दे रहे हैं वो झरोखे पीछे से झांकते हुए।
Hawa Mahal की सबसे ऊपरी दो मंजिलों में जाने के लिए केवल इन रैंप की व्यवस्था है। ऐसा कहा जाता है कि रानियों को लंबे घेरदार घाघरे पहनकर सीढ़ियाँ चढ़ने में होने वाली असुविधा को ध्यान में रखकर इसकी ऊपरी दो मंजिलों में प्रवेश के लिए सीढ़ियों की जगह इन रैंप का प्रावधान किया गया था। आप मेरे सामने देख सकते हैं नीचे वाला आंगन जहाँ से अभी हम ऊपर की तरफ देख रहे थे।
दोस्तों, Hawa Mahal पाँच मंजिला स्मारक है, जिसकी अपने मुख्य आधार से ऊंचाई सत्तासी फीट की है, या यूँ कहें छब्बीस पॉइंट पंद्रह मीटर। महल की सबसे ऊपरी तीन मंजिलों की चौड़ाई एक आयाम एक कमरे जितना है, जबकि नीचे की दो मंजिलों के सामने खुला आँगन भी है, जो कि आप मेरे सामने देख सकते हैं।
सामने गेट से हमने एंटर किया और एंटर करते ही जब हम आए तो हमें सबसे पहले ये आवाज़ें सुनाई दी। तो हमने आके देखा यहाँ पर हो रहा है ये कठपुतली का खेल।
तो दोस्तों, जब हम आगे बढ़ते हैं तो हमें बाएँ हाथ पर दिखाई देती है ये खिड़कियाँ। आप देख सकते हैं इन खिड़कियों को थोड़ा नीचा बनाया गया है। इनको नीचा बनाने का पीछे उद्देश्य ये था कि जब यहाँ पर रानी वगैरह बैठा करती थी तो उन्हें बैठकर आराम से पीछे मार्केट में क्या हो रहा है वो दिखाई दे। इस कारण इसको इतना नीचा बनाया गया है। उस ज़माने में इस फ्लोर पर रंगारंग कार्यक्रम भी हुआ करते थे, जिसको राजा यहाँ पर बैठकर देखा करते थे और आनंद लिया करते थे उन गीत संगीत के समारोह का। तो दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़कर इस आंगन से होते हुए जब हम सामने इस दरवाजे से इन पतली गलियों से होते हुए जाते हैं तो हम पहुँच जाते हैं इस आंगन में। आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ कमरे बनाए गए हैं। ये कमरे हुआ करते थे उन लोगों के लिए जो यहाँ पर रख रखाव करने का कार्य संभालते थे। तो ये इन झरोखों इन झरोखों का जिक्र मैं अभी कर रहा था आपके साथ। इन झरोखों के डिज़ाइन के पीछे मूल उद्देश्य यह था कि शाही दरबार की महिलाएं जो बाहर नहीं जा सकती थी, वे सड़कों पर होने वाले नाटक को यहाँ से देख सकती थी। महल की खिड़कियों को बड़ी ही सावधानी के साथ तैयार किया गया था ताकि महिलाएं खिड़की की जाली के पीछे से हर झांकियों का आनंद ले सके और देख सके कि बाज़ार में क्या चल रहा है। आप मेरे सामने देख सकते हैं ये बाज़ार का सुंदर दृश्य है, क्या व्यस्तम बाज़ार है। उस समय के पर्दा प्रथा के सख्त नियमों के मुताबिक महिलाओं को अपना चेहरा ढककर रखना होता था, जो सार्वजनिक रूप से अपना चेहरा सबके सामने नहीं दिखा सकती थी। तो वो सारी महिलाएं यहाँ पर होने वाले कार्यक्रमों को देख सके, इसलिए इसका निर्माण किया गया था। दोस्तों, Hawa Mahal महाराजा जयसिंह का विश्राम करने का पसंदीदा स्थान था, क्योंकि इसकी आंतरिक साज सज्जा बेहद खूबसूरत। इसके सभी कक्षों में सामने के हिस्से में स्थित नौ सौ तिरपन झरोखों से सदा ठंडी हवा बहती रहती थी। दोस्तों, ये जो फ्लोर है इसे कहा जाता था प्रकाश मंदिर।
प्रकाश मंदिर वाले फ्लोर में सूर्य और चंद्रमा से जुड़े हुए उत्सवों को यहाँ पर उस टाइम पर धूमधाम से मनाया जाता था। दोस्तों, पाँचवें फ्लोर को हवा मंदिर कहा जाता है, ये तो आप जानते ही हैं, पर क्या आप जानते हैं कि इसके पहले फ्लोर को शरद मंदिर, दूसरे को रतन मंदिर, तीसरे को विचित्र मंदिर, चौथे को प्रकाश मंदिर और पांचवें को, जैसा कि मैंने बताया, हवा मंदिर कहा जाता है। उम्मीद है आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। आप मेरे सामने देख सकते हैं कितना खूबसूरत नज़र आ रहा है इस टाइम पर Hawa Mahal का ये दृश्य। ऊपर नीला आसमान और नीचे इसके ये खूबसूरत गुंबद, बहुत ही अच्छा लग रहा है दोस्तों यहाँ पर आकर। मैं आपसे गुजारिश करूँगा, जब भी आप Jaipur आएँ तो कृपया करके एक बार हवा मंदिर ज़रूर आएँ। तो अभी हम जा रहे हैं इन पतली सीढ़ियों से होते हुए, जिसे हवा मंदिर के नाम से जाना जाता है। यहाँ पांचवी मंजिल पर आकर आपको यहाँ से लगभग पूरा शहर ही देखने को मिलता है। आप यहाँ से देख सकते हैं जंतर मंतर, सिटी पैलेस, श्री देवरी बाज़ार। आप मेरे सामने देखिए कितना खूबसूरत दिखाई दे रहा है ये Jaipur का शहर। यहाँ से देखने पर मन प्रसन्न हो गया है यहाँ पर आकर। और सामने वो पहाड़ी भी देख सकते हैं। वो जो पहाड़ी आपको दिखाई दे रही है वो है नाहरगढ़ फोर्ट, जिसे टाइगर फोर्ट भी कहा जाता है दोस्तों। यहाँ से पूरा Jaipur मेरे को दिखाई दे रहा है और आज आसमान जितना साफ़ है तो विजिबिलिटी भी काफ़ी दूर तक देखने को मिल रही है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, 50 साल बाद 2006 में महल की मरम्मत की गई थी। इस समय इस स्मारक की कीमत थी लगभग चार हज़ार पाँच सौ अड़सठ करोड़ रुपए। वहाँ के कॉरपोरेट सेक्टर ने इस स्मारक की सुरक्षा की जिम्मेदारी उठाई, लेकिन बाद में यूनिट ट्रस्ट ऑफ India ने ये जिम्मेदारी अपने ऊपर ले ली। दोस्तों Hawa Mahal के बारे में बता दूं कि बिना किसी आधार के बना यह महल दुनिया का सबसे ऊंचा महल है। हवा की तरफ कोई प्रवेश द्वार नहीं है। अगर आप अंदर आना चाहते हैं तो आपको पिछले हिस्से से होकर जाना होगा। चलिए दोस्तों अब नीचे की तरफ चलते हैं। दोस्तों ऊपर से जितना सुंदर दिखाई दे रहा था Hawa Mahal, नीचे आकर यहाँ पर हम देखते हैं तो यहाँ पर भी हमें उतना ही सुंदर दिखाई दे रहा है। आप मेरे सामने देख सकते हैं Hawa Mahal के ये झरोखे, इसका ये आंगन और ये बड़ी सी दीवार जो कि यहाँ पर एक फोटोग्राफी पॉइंट भी है। दोस्तों Hawa Mahal को हमेशा ही श्री कृष्ण जी से जोड़कर देखा जाता है। Hawa Mahal का निर्माण 1799 में रॉयल सिटी पैलेस के विस्तार के रूप में हुआ था। कहा जाता है कि इस इमारत को बनाने वाले राजा सवाई प्रताप सिंह श्री कृष्ण भगवान के बहुत ही परम भक्त थे। इसी वजह से उन्होंने इस Hawa Mahal को श्री कृष्ण के ताज के समान बनवाया था। तो अभी हमारा ऊपर से नीचे की तरफ का सफ़र शुरू हो गया है। दोस्तों आप देख सकते हैं नीचे फव्वारा चालू हो चुका है। फव्वारा चालू होते ही हवा भी अचानक ठंडी होने लगी। जैसा मैंने जिक्र किया था, सामने से बहती हुई हवाएं जब इस फव्वारे से टकराती है तो यहाँ का वातावरण और भी ठंडा हो जाता है। दोस्तों अब हम नीचे की तरफ जा रहे हैं और मुझे आवाज़ें आने लगी है ढोलों की।
तो दोस्तों, ये जो जगह आप देख रहे हैं ग्राउंड फ्लोर पर, यहाँ पर अक्सर पहले डाइनिंग हॉल हुआ करता था। यहाँ पर बैठ के राजा खाने का आनंद लिया करते थे। और इसके सामने ये जो फव्वारा दिखाई दे रहा है, कहा जाता है कि यहाँ पर पहले फव्वारा नहीं था, यहाँ पर स्विमिंग पूल हुआ करता था। इसके अलावा होली के त्यौहार भी यहाँ पर मनाए जाते थे। सैंतालीस अड़तालीस डिग्री की भयंकर गर्मी के टाइम पर राजा के पास जल महल और ये Hawa Mahal, ये दो ही ऑप्शन हुआ करते थे ग्रीष्मकालीन अवकाश में या ग्रीष्मकालीन समय में समय बिताने के लिए। दोस्तों, अगर आप यहाँ आते हैं तो यहाँ आकर आपको एक घंटे का समय लगेगा इस पूरे Hawa Mahal को देखने के लिए। तो इस दरवाजे से होते हुए हम आगे की तरफ जाएंगे। यहाँ पर लिखा है बाहर जाने का रास्ता। तो इस पतले गलियारे से होते हुए जब हम आगे बढ़ते हैं तो हम पहुँच जाते हैं इस आंगन की तरफ। ये आंगन है विहार मंदिर। ये विहार मंदिर, यहाँ पर मैंने देखा कि कुछ मूर्तियाँ रखी गई हैं संभाल कर, मैं आपको दिखाऊं ज़रा। ये है मृदंगम वंदनी और यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या खूबसूरत कलाकृति की गई है। पत्थरों को यहाँ पर सहेज कर रखा गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसा इसमें दिखाया गया है, ये है म्यूज़िक एंड डांस पैनल। यहाँ पर तरह तरह की मुद्राएं, नृत्य मुद्राएं करते हुए नर्तक दिखाए गए हैं। और ये है कार्तिकेय जो बैठे हैं अपनी वाइफ के साथ। तो ये पूरा का पूरा एक संग्रहालय है यहाँ पर, जहाँ पर मूर्तियाँ रखी गई हैं संभाल कर उस काल की, सत्रहवीं शताब्दी की। इसके बारे में अक्सर नहीं बताया जाता है, तो मैंने देखा तो मैंने कहा मैं आपको भी दिखाऊं कि Hawa Mahal के अंदर हमें और क्या-क्या देखने को मिलता है अगर आप आते हैं तो। अगर आप आएँ तो ज़रूर यहाँ पर आकर आर्ट गैलरी को विज़िट करें। यहाँ पर आपको दिखाई देंगी ये मूर्तियाँ जिन्हें आज तक संभाल कर रखा गया है। तो दोस्तों, अब हम चल पड़े हैं बाहर की तरफ। काफ़ी अच्छा लगा हमें Hawa Mahal आके। आप भी एक बार ज़रूर आकर विजिट कीजिए Hawa Mahal. तो दोस्तों, Hawa Mahal जिस गेट से हम गए थे उसी गेट से हम वापस आ चुके हैं। आप मेरे सामने देख सकते हैं मार्केट का ये व्यू। दोस्तों, Hawa Mahal हमने अंदर से तो देख लिया, अभी हम जा रहे हैं इसके पिछले हिस्से की तरफ। तो दोस्तों, ये मार्केट से होते हुए लेफ़्ट साइड पर जब हम आगे बढ़ते हैं तो हमें दिखाई देता है वो हिस्सा जिसके बारे में मैं अभी आपको बता रहा था।
तो दोस्तों, आप मेरे पीछे देख सकते हैं, ये है Hawa Mahal का साइड, ये बैक साइड है दोस्तों। इसकी एंट्री गेट इसके पीछे की तरफ से है।
दोस्तों, ये आदित्य पाँच मंजिला इमारत जो ऊपर से तो डेढ़ फुट चौड़ी है, बाहर से देखने पर ये मधुमक्खी के छत्ते के समान दिखाई देती है और ये दिखाई देती है एक मुकुट के समान। इसमें नौ सौ तिरपन बेहद खूबसूरत और आकर्षक छोटी-छोटी जालीदार खिड़कियां हैं जिन्हें झरोखा कहते हैं।
दोस्तों, महल को बनाने का मकसद शाही महिलाओं को बाजार और महल के बाहर होने वाले उत्सवों को दिखाना था। यह मुगल और राजपूत स्थापत्य शैली में निर्मित एकमात्र महल है। यह महल कई भारतीय और अंतर्राष्ट्रीय फिल्मों के लिए पसंदीदा शूटिंग का स्थल भी बन गया है अभी। दोस्तों, Hawa Mahal को देखने का सबसे बेस्ट टाइम है जल्दी सुबह उठकर देखना, पर रात में भी ये उतना ही सुंदर, उतना ही आकर्षक दिखाई देता है। आप खुद देख सकते हैं रात में भी कितना अद्भुत, कितना अच्छा दिखाई दे रहा है ये रोशनी में, बहुत लाजवाब। दोस्तों, उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर भी कीजिए हमारे इस वीडियो को, ताकि हमें मोटिवेशन मिलता रहे इसी तरह और वीडियो आपके साथ लेकर आते रहने का। दोस्तों, इसी के साथ मैं ये वीडियो यहीं पर अंत करता हूँ, पर सफ़र अभी जारी है दोस्तों, तो आपसे मुलाकात होगी आगे के वीडियो में। धन्यवाद।